हलो दोस्तो चलिए सेशन को हम स्टार्ट करते हैं लेकिन इससे पहले में कुछ इंपॉर्टन बाते बताने जा रहा हूं आप लोग नोट करिएगा वीडियो को बिल्कुल भी स्किम मत करिएगा देखिए मैंने जो एनलाइसिस किया जो देख रहा हूं कि बहुत कम बच्चे ह जाते हैं और एक वो बच्चे होते हैं जब एक्जाम आता है तो किसी भी टीचर के आपके वीडियो की नीचे देखेगा बहुत सारे वीव आते हैं बहुत सारे लाखों में बच्चे देखते हैं तो वो सिर्फ भीड कठा करने के लिए आते हैं आप जितने भी स्टूडें देखते हैं वो कमेंट भी करते हैं चलिए आज का सेशन बहुत इंपॉर्टन होने वाला है क्योंकि आज के कुश्चन जो हैं बहुत यूनिक कुश्चन है देखे कुश्चन नमर फर्स्ट है हमारा किसमें बोला क्या गया है मनीज ने एक मोबाइल फोन अंकित मूल पर 50% की चूट के बाद खरीदा और उसने अपने करय मूल के 35% लाब उपर 81-100 रुपए में बेच दिया अंकित मूल क्या था देखे जो हमारे सुरू से इस्टूडेंट जुड़े होंगे वो इस कुश्चन को तुरंद कर लेंगे उनको तुरंद समझ में आया जाएगा इस परस् कर देखिए सबसे पहले क्या करेंगे जो हमें बोला गया 50% की छूट करते हैं तो देखे में जब 50% छूट करेंगे तो 50 हो जाएगा और यहां पर दोसरा क्या बोला गया आपको 35% की लाब तो 135 अब हम गल्तिया कहां पे करते है जैसे लिखे यह 1-800 लिख दिये ठीक है को आधा अंसर देता है यहां पर पोला गया है अंकीत मूल क्या था पहले आप लोग बताएं इंगलीज पढ़ते हैं जो बहुत सारे बच्चे था मतलब क्या होता है मतलब बीग चुका जो है पहले का पूछ रहा ठीक था मतलब वो क्या था पहले पहले आधी पूछा अभी वाला मान ऊपर रखेंगे ठीक है पहले का पूछव उसके बाद क्या करेंगे पाचास गुड़े 35 करेंगे क्योंकि हमसे यहां पर पूछा गया पहले कमान 50 गुड़े 135 किये अब इसको हल करेंगे देखिए इसको काटेंगे तो ये दो बार जाएगा फिर इसको काटेंगे देखें पान दूनी दस बीस हो जाएगा इसको काटेंगे तो देखें पान दूनी दस पान सते पाइंदी इसको साथ से काटेंगे तो ये तीन बार कड़ी आएगा तो हमारा आ क्या गया तीन सो गुड़े, आपका दो दूनी चार, यह मतलब कितना आ गया आपका? चालिस इसको गुड़ा करेंगे, चारते हैं बारा, मतलब कितना आ गया आपका? बारा हजार, कौन सा अपसन में है? आपका अपसन नमर भी सही है, बताइए आपने कौन सा फर्मूला याद किया, कुछ फर्मूला याद किया, बस आपको मैं एक कंसेब्ट बता रहा हूँ, समझेगा, आप बस यह समझेगे, देखें, हमारा चूट बोलता है, हमेशा 100 से होता है, तो छूट बोला, 50 हो गया, ठीक है, और यहाँ पर क्या बोला गया, 35% कलाब, तो 100 पर 35% कलाब, 135 हो गया, यह हमारे जो होते हैं, पहले के मूल होते हैं, ठीक है, यह पहले होते हैं, और यह जो इधर के होते हैं, यह हमारे बाद वाले होते हैं, तो हमेशा जो दिय रहेगा पूरा लिखा रहेगा रुपे उसको लिख देंगे गुड़े लिखेंगे अब यहां डिसाइड करते हैं उपर को रहेगा तो हमारा सवाल खुदी बोल दे रहा कि अंकित मूल क्या था था मतलब पहले का पूचा गया तो पहले का पूचा जाएगा तो पहली वाली वाली बहलो ऊपर रखेंगे उसके बाल जो बाद में आता है 50-500 उसको नीचे रखेंगे इन सब को काट पीट के आपका 12,000 एंसोर आ जाएगा ठीक है समझ गये होंगे आसानी से समझे होंगे बहुत सारे लोग समझ गये होंगे क्योंकि regular हमसे पढ़ रहे हैं तो उनको जो तरीका में बताता हूँ देखे मैं हमेशा एक चीज़ बताता हूँ एक वीडियो भी अप्लोड किया था मैद कैसे सीखे तो यही चीज़ बताता हूँ आप किसी भी एक teacher से पढ़ेंगे ना तो वो जो अपना बताता है एक तरह हल करने का तरीका वो तुम्हारे दिमाग में बैड जाता है तो कभी भी आप प्रश्णों को गलती नहीं करेंगे चलिए नेक्स कुर्शन की तरफ चलते हैं बस आप लोग दोस्तों इस वीडियो को सेर जरूर करा करिए बहुत सारे स्टुडेंट कहते हैं सर सेर करेंगे competition बढ़ी आएगा देखे competition नहीं बढ़ने वाला है वो सब के अपने पढ़ने का तरीका होता है आप खुद देख रहे होंगे किसी भी इस समय ब्यू कितना आता किसी भी जो classes होती हैं लेकिन जब यही बच्चे होंगे एक काम को एक बटा चार हिस्सा समाब करते हैं अगले छे दिनों में काम पूरा करने के लिए अतरीक्त भीक्तियों की अवसकता है तो संख्या ग्याद कीजिए देखे आप एक फार्मूला सब को पता होगा M1, D1, W1 ठीक है बराबर में क्या होता M2, D2, W2 बता दे रहा हो लेकिन सब को स्टूडेंट को पता जितने भी बच्चे आग तयारी करते हैं सब को ये फार्मूला पता है देखे आप कैसे हल करेंगे हमारा यहीं पर समझना है आपका बाराब्यक्त किसी काम को ठीक है छे दिनों में एक बटा चार हिस्सा समाप्त करते हैं ठीक है आपका बराबर यहां पर बोला अगले छे दिन आप समझेगा गलती कहां करेंगे आप गलती कहां करेंगे यहां पर छे लिखेंगे छे नहीं लिखना है देखे छे दिन तो यहां हो गया उसके बाद अगले 6 दिन तो एक देखे यहां 6 दिन हुआ उसके बाद 6 दिन में और अगला 6 दिन तो कितने दिन हो गए 12 दिन गुड़े क्या पूछा गया है आपका कितने अतरिक ब्यक्तियों की संख्या मतलब हमसे M पूछा गया ठीक है अब यहां हल करेंगे तो यह 4 क्या होता ऊपर चला जाता ठीक है यह 4 हमारा ऊपर चला जाता है आप लोग कमेंट करके बताईएगा देखें हम यहां पर गलती करते जिसे 12 गुड़े 6 लिख देते और यहां तक एक बटा 4 लिखते लेकिन आप गलती यहां करते जब 6 लिखते और आपका यहां पर M2 निकालते तब आपकी गलती हो जाती यहां पर 6 नहीं रहेगा ठीक है क्योंकि यहां पर बोला गया है अगले 6 दिन अगले 6 दिन मतलब तो 6 दिन हो गया जिससे आपको बोलता है कि आज 6 दिन जाओ उसके बाद अगले 6 दिन बाद जाना है आज 6 दिन नहीं जाना तो टोटल आपको 12 दिन हो गये तो यहां पर 12 लिखेंगे आप समझ गये होंगे देखिए समझा जो रहा हूँ, किसी ने मैद नहीं पढ़ा होगा, काफी दिन से भी नहीं पढ़ा होगा, जो तयारी करें, उनको भी आसानी से समन में आ जाएगा लेकिन आप लोग प्लिज वीडियो को लाइक जरूर करा करिए, जितने भी लोग देखते हैं, जई कम लोग देखते हैं, लाईक करा करिए, अगर आप लोग अच्छा लगा करें, क्लस तो शेयर करा करिए, देखिए ये प्रस्ण बहुत लियुक्त है, लेकिन मैं इसको कुमर का प्रेंदे रहें यह प्रश्ण में कुछ नहीं करना है आपका यहां से जब x कमान निकालेंगे समी करण से यहां पर x कमान रख देंगे ठीक है यही चीज़ बताना x कमान निकाल के रखना है बहुत सारे बच्चे कलेंगे बहुत ही basic method से चलिए next question की तरफ चलते हैं देखे इस परहन को आप लोग कितने लोग बतायेगा फार्मूला याद करते हैं ठीक है फार्मूला याद करते हैं एक सॉय मानती देखे आज के बाद आप कैसे सिकेंडो में हल करेंगे कैसे हल करेंगे सिकेंडो में यहां पर बोला गया 11 के पहले 25 गुणकों का आउस्त क्या है अब आप समझेए 11 के पहले 25 गुणकों का आउस्त क्या है तो हम ऐसे लिखेंगे 11, 22 ऐसे डाट डाट क्या कि 25 तरह लिखेंगे नहीं हमको नहीं लिखना है क्योंकि इनके 20 समान अंतरारा 11, 11 का अंतरारा तो हम द बाद लास्ट वाले का ग्यारा गुड़े पचीस का इनका योग करके बैटे दू कर देंगे देखिए अभी बताएंगे क्यों करना है आप ग्यारा प्लस देखिए ग्यारा पच्छे पच्पन के पांच ठीक हांसिल कितना बचा पांच ग्यारा दूना बाइस और बाइस में आगर आप पांच जोड़ेंगे कितना हो जाएगा 27 और बैटे में दू करेंगे देखिए साथ पांच एक चैंऐगा ठीक है यां लिइख दे रहा हूँ यहां पे करेंगे तो यहां काटेंगे दो कमदों दो चोक और दो तेश्या 143 है आपका आपसन नमर सी सही समझेगा एक तरीका पता रहा हूं जैसे तीन के पर्थम ही हहा है तो देखिए थीन लिखेंगे ठीक है छे लिखेंगे तिन के पहले चार गुला गया तो देखिए समान नंतर रहें तीन कंतर तीन कंतर तीन कंतर जब भी समान कंतर रहें तो पहली वाली संख्या और लास्ट वाली संख्या का योग कर देंगे आपका एंसर आ जाएगा तो वही तो हमने यहां भी किया ग्यारा उसके बाद बाइस आएगा तो डाट डाट जब करेंगे तो ग्यारा करेंगे और दूसरा एक जो रहते हैं जो अभी पढ़ नहीं रहे हैं वह बैठे हुए हैं जब एक्जाम आएगा किसी भी बहुत सारे भीड़ी कठा करेंगे तो वही लोग बेसिक से करेंगे आप लोग अभी पढ़ रहें आप लोग का सेलेक्शन बहुत ही आसानी से हो रहते हैं आप कहां हो जाते हैं जैसे सबको पता रहता है कि या तो साथ उपर रहेगा या तो आपका तेरा उपर रहेगा या तो आपका तेरा नीचे रहेगा या तो साथ नीचे रहेगा आप समझे कहां गलती करते हैं आप एक चीज हमेशा याद रखेगा जो हमारा माध होता ठीक है माध हमेशा आपका नीचे रहता है उपर साथ रहता मानक बिचलंग गुणे में सो रहता जब भी बिचलंग पूचता हैं तो हमारा यह हो जाएगा जिसे साथ सो अब इसको भाग करना महिना किस से धेरा से देखे पूरा भाग नहीं करना है आप हुमारी पूरानी वीडियो देखी हो गैंगी कि पता होगा कैसे भाग को दिया जाता है आप को कर लोग आपसद की मदद लेak met देखे देखे देचे तैरा पच्छे 55 बार जाएगा। उस पांची दो उसके बाद कितनी बार जाएगा आपका लिखे चार बार जाएगा आप वाया है किया क्योंप करता है या आपका यूनिग मैथड अब इसी को आप पूरा भाग करेंगे तो आपको क्या मिलने वाला है को वहां मिडल देने थोड़ी आएगा आपको सही आपसंग करके आना है कम समय में कैसे परसुनों को अटेम करना ये चीज समझें और इसी चीज में आपका जो है कम समय में आप 100 परसनों को एटेम कर लेते हैं वहां तक पहुंच जाते हैं कभी-कभी देखिए बच्चे 70-80 परसनों पर जाते हैं उसके बाद वहां 100 तक पहुंचते नहीं है देखिए इस परहंट को अभी जैसे बता है ना M1, D1, W1 ठीक है M2, D2, W2 अभी जैस्ट जो पीछले आप कुश्चन कराया था सेम उसी टाइब का सेम उसी टाइब का है बस इसमें थोड़ा आपका घुमाया गया है उसमें छे दिन बोला गया था छे दिन अगले छे दिन इसमें छे दिन पहले क्या बोला गया छे दिन के बाद तो देखिए आप लोग कोसिस करिएगा ठीक है एंसर यहां दिया भी गया है, यह सही है, कोसिस करिएगा, ठीक है, आप एक बार कोसिस करके देख लिजेगा, कैसे लगाना है, नहीं आता आख, कमेंड भी करिएगा, वह से भी मैं सारे परशनों को करा दूँगा, जितने भी मैं होमवर्ग के परशनों को दे रहा हूं, बस आप लोग वीडियो को पूरा देखेगा, बिल्कुल ही मत छोड़िएगा, यह रिजिनिंग का परसन आ गया, यह आप लोग इसको कल लिजेगा, बहुत ही सिंपल परसन, रिजिनिंग का है, रिजिनिंग आप लोग देखेगा, आप लोग रिजिनिंग काफी अच्छी जितने भी आज तक railway group D LTPC LPJ में पूछे गए हैं सारे प्रश्णों को में कराया हूं और सारे प्रश्णों को ट्रिक से कराया हूं आप लोग एक बार जाके देख लिजेगा ज्यादा वीडियो ने देख लिजेगा आपका एडवांसमेंट कवर हो जाएगा देखिए समझेगा यद एक तिर्भूच के कोड़ों का अनुपात दिया गया वन रेसी टू रेसी तो सबसे बड़े कोड़ का मान ग्यांद कीजिए तो सबको पता है तिर्भूच के तीनों कोड़ा को यो कितना होता एक्सों सी तो डारेक क तीज करेंगे तीन तरी का नोग लगाएका क्वावचन है आपको अपसे नम्मर दिखिए कौन सा सी साई है ठीक है जल्दबाजिय में गलतीया मत करिएगा कभी-कभी तीन-तीन जैसे अब यहां कर रहा था तिन दूनी चे कर रहा था ऐसा नहीं करना तीन और दो पाँच कर करना है ऐसे गलतियां होती है ठीक है तो इस छोटी छोटी गलतियों को आप रोली समझेगा कहां पर गलती करना है देखिए यह प्रसने इसको दो टाइब से करेंगे ठीक है एक बेसिक तरीका नहीं बताऊंगा और एक आपको बताऊंगा आप सन कैसे ट्रिक से हल कर सकते हैं आपको समझना क्या है जैसे बोला गया बाइस प्रेचनों का माद 10 है दो और प्रेचनों को सामिल करने पर नया माद 11 हो जाता है नए प्रेचन का माद कर देखिए इसमें smart approach कैसे लगाना जैसे कि हमारा पता गया है 22 ठीक है 22 दिया गया आपका 22 10 कितना हो जाएगा आपका 220 220 Ribas Georgia T type thay pura कर रहें अब यहांप दो आऊवर सामिली कर लिया जाथा तो बारρό सरता यह वालीश में चौबीश ठिकर acabou क्या बिज हूंब बड़ी बेलिव तो यहां दो बचेगा और यहां नीचे वाल गटेगा तो देखे लाश्ट में यहां क्या बचना पहले यह समझझे हम पूरा हल करके नहीं बता रहें देखे चार में से जीरो जाएगा तो यहां पर कितना बचेगा चार बचेगा तो हम जब भाग करेंगे लाश्ट में दो आया गया क्योंकि चार से जब भाग करेंगे दो दूनी चार हो जाएगा तो दो एक ही आपसन में आपका आपसन नमर्डी साहिए अगर नहीं समझ में आ तो देखिए कैसे करना है बहुत सारे लोगों को नहीं समझ में आगा इसके बीच अंतर कितने का है आप चाहें तो पूरा हलकरें आप चाहें तो इसे हलकर सकती एक्या किभ्याम में वैठे हैं इस में दस किये पूरा नहीं को कीतना आ जिरो आ रहा है और यहाँ दो सामिल कर लिए 24 गुले क्या कि यह 9 हो जाता है तो 11 चुक यहां पता है 2 आएगा यहां पता है 4 में से 0 जाएगा 4 आजाएगा तो कौन सा आफसन रहेगा जिसमें 2 से काटेंगे लाश्ट में 4 दो आएगा तो आफका आफसन नबर 20 साइए यह तरीका होता है exam को क्रेक करने का ठीक है देखे इसमें जितने भी लोग एक्जाम में बैठते हैं समझेगा 90 परसंट जो बच्चे रहते ना सारे मैद को कुश्चन को लगभग कर लेंगे लेकिन करने से नहीं हो था कम समय में आप कितने परसनों कर रहें यह देखा जाता है यही आपकी स्पीड होती है बहुत अगर बेसिक से लगाने को देखा आप लोग बहुत सारा टाइम देखा सब लोग 90 करके आएंगे लेकिन अगर यही कम समय में इसलिए आप लोग क्यों किया जाता सीबीटी कंप्यूटर बेस को क्योंकि उसमें देखा जाता आप कितने अंदर स्मार्ट वर्क से करते हैं तो इसलिए मैं स्मार्ट वर सार्ट ट्रिक सारे तरीके बता रहा हूं कि एक्जाम में कैसे प्रशनों को हल करना है कैसे अटेम करना है कैसे क्रेक करना है लेकिन दोस्तों जो वीडियो लाता हूं आप ही लोगों के लिए लेकिन आप लोग प्लीज दोस्तों सेयर जरूर करा करिए एक लाइक करके जाया झाल झाल